हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी मेरे channel the real study club में। दोस्तों, ये 4th semester वाले बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है और जो सेकंड ईयर वाले बच्चे हैं उनके लिए भी ये इंपॉर्टेंट वीडियो है। जो assignment बेस्ड एग्ज़ाम आपने दिए हैं अभी 4th semester और सेकंड ईयर वाले बच्चों ने, तो जिन बच्चों के भी assignment छूट गए या रह गए हैं तो वो बच्चे दोस्तों अपना assignment दोबारा दे सकते हैं। बट दोस्तों, एक बच्चे ने कमेंट करके मेरे से क्वेश्चन पूछा, तो मुझे वो क्वेश्चन बहुत अच्छा लगा कि बच्चे ने क्वेश्चन पूछा कि सर जो हमारा assignment बेस्ड एग्ज़ाम होगा दोबारा, तो क्या जो question paper है वही आएगा या दूसरा आएगा। तो ये बात दोस्तों मेरे को कहीं ना कहीं लगी कि आप सबको बतानी चाहिए कि आपका जो question paper है वही आएगा या दूसरा चेंज हो के आएगा। तो देखिए दोस्तों, जो आपका question paper है वो आपका सेम वही आएगा जो आपको पिछली बार जो आपने assignment दिए हैं फर्स्ट में, तो वही question paper आपको करना है। जितने भी 4th semester के बच्चे हैं और सेकंड ईयर वाले बच्चे हैं, आपको question paper जो 11 तारीख को मिला था और 9 तारीख को मिला था, सेकंड ईयर वाले बच्चों को 9 तारीख को मिला था और 4th semester वाले बच्चों को 11 तारीख को मिलना स्टार्ट हो गया था, मतलब सारे question paper मिल गए थे। तो आपका जो question paper है वही आपको से, सेम question paper करना है और कोई अदर question paper नहीं आएगा। ऐसा नहीं है कि आपके जो बच्चे रह गए उनका assignment अलग कंडक्ट करवाया जाएगा और जिनका पहले हो गया उनका अलग होगा, तो ऐसा नहीं होगा। जो भी आपका question paper होगा वो सेम प्रोसेस होगा उसका, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। और आप सभी से एक बात और बोलना चाहूँगा कि जो भी बच्चे दोबारा assignment देना चाह रहे हैं तो वो बच्चे अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर दें। तो दोस्तों, एक बच्चे ने पूछा था कि सर वो एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने का सब्जेक्ट चॉइस करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो ये लिंक वो ये वाला है दोस्तों, आप यहाँ से अपना सब्जेक्ट चॉइस करके फिल कर सकते हैं कि आपने कौन से सब्जेक्ट का assignment नहीं दिया है। जिस भी सब्जेक्ट का assignment नहीं दिया है उसे सेलेक्ट करके ऐड करके पहला सब्जेक्ट ऐड हो जाएगा। अगर मान लीजिए आपने दो सब्जेक्ट में assignment नहीं दिया है तो आप उसे पहले को ऐड करें, फिर दोबारा वही सेम प्रोसेस करें, ठीक है, तो आपका दूसरा सब्जेक्ट ऐड हो जाएगा। तो इसी तरह से जितने भी आपके assignment रह गए हैं वो सारे आप assignment दे सकते हैं, 4th semester वाले बच्चे और सेकंड ईयर वाले बच्चे। और एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, ये सिर्फ रजिस्ट्रेशन फॉर्म कल तक के लिए है। तो अगर आप ये फॉर्म फिल नहीं करेंगे तो आपके जो assignment कंडक्ट करवाए जाएंगे 30 और 31 को, वो आपके assignment नहीं होंगे, तो आप assignment नहीं दे सकते। तो ये फॉर्म फिल करना आपको ज़रूरी है, सब्जेक्ट चॉइस करना बहुत ज़रूरी है कि अगर आपने किसी भी सब्जेक्ट का assignment नहीं दिया है तो प्लीज़ यहाँ पे जाके आप अपना सब्जेक्ट चॉइस कर लें जितने भी बच्चे हैं। और ये कल लास्ट डेट है इसकी, तो कल के बाद में फिर आपको दूसरा चांस मेरे को लगता है मुश्किल ही मिलेगा, क्योंकि एस ने साहब बोल दिया है कि 30 और 31 को जिनके assignment छूट गए 30 और 31 को कंडक्ट करवा लिए जाएंगे। और बच्चे बोल रहे थे कि सर अभी सत्ताईस को assignment अपलोड नहीं हो रहा, वो दोस्तों ये सिर्फ अभी रजिस्ट्रेशन है, सत्ताईस तारीख तक आपका रजिस्ट्रेशन है और आपका जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा वो तीस और इकतीस को करवाया जाएगा। अगर आप ये रजिस्ट्रेशन कर देते हैं तो आपको तीस और इकतीस का assignment फाइनली कंडक्ट करवा लिया जाएगा, अगर आप नहीं करते तो नहीं करवाया जाएगा। तो इस चीज़ का ज़रूर बच्चे ध्यान रखें। और जिन बच्चों ने assignment फाइनली जिनके सबमिट हो गए हैं तो वो बच्चे इसे छुएं भी मत ना, टच भी ना करें, ठीक है। इस लिंक को टच भी ना करें जिनके assignment सबमिट हो चुके हैं फाइनली, तो वो बच्चे इस चीज़ को ना सबमिट करें। तो ये ना सोचे कि अगर मेरा assignment वो पहला वाला बढ़िया नहीं गया तो दूसरा बढ़िया चला जाएगा, तो ये सोच के बिल्कुल मत करना। आ, जिनका सबमिट हो गया वो सबमिट रहने दे, जिनका छूट गया है या किसी कारण कुछ बस रह गया है या गलत अपलोड हुई है तो उसके लिए आप सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना और आगे जो भी अपडेट होगी आपको तुरंत मिलूँगा दूँगा। जो तीस और इकतीस को जो आपका लिंक आएगा वो दूसरा आएगा या वही वाला रहेगा, उसके लिए वीडियो बना के आपको दे दूँगा तीस तारीख को, ठीक है दोस्तों। चैनल सब्सक्राइब कर लेना, thank you.